Audio Jungle.
नमस्कार, मैं जिलाधिकारी सिद्धार्थनगर सभी जनपदवासियों से ये गुजारिश करता हूँ, विनती करता हूँ कि आप लोग अपने, मैं जिलाधिकारी सिद्धार्थनगर सभी जनपदवासियों से ये गुजारिश करता हूँ, विनती करता हूँ कि आप लोग अपने घर में रहें, लॉकडाउन का अनुपालन करें।
आप देख रहे हैं YMS news 24। आइए देखते हैं आज की बड़ी खबर सिद्धार्थ नगर से जयराम यादव ब्यूरो चीफ के साथ।
और मैं कुछ चीज़ें आपको आज बताना चाहता हूँ। एक तो आप आरोग्य सेतु ऐप है जो भारत सरकार द्वारा बनाया गया है, कृपया उसको यूज़ करें, उससे आपको काफ़ी जानकारी मिलेगी। प्लस आगे इस कोरोना से लड़ने में वो ऐप हमारी मदद करेगी कि अगर कोई भी आदमी या किसी को लक्षण है और वो ऐप पे अपना डेटा शेयर किया है तो आपको उसका इंटीमेशन भी होगा जब आप उसके पास आएंगे। दूसरी बात, अभी तक हमारे जनपद में कोई भी कोरोना का पॉजिटिव पेशेंट नहीं मिला है, परंतु आगे की स्थिति को देखते हुए संभावना हमेशा है कि ये चीज़ें धीरे धीरे बढ़ेंगी। तो आपसे ये विनती है सभी ग्रामवासियों से और ग्राम प्रधानों से कि अपने गांव की बॉर्डर्स अच्छे से सील करें, सिर्फ अपने आवागमन के लिए उनको रखें। कोई भी रिश्तेदार या कोई भी बाहरी व्यक्ति कोई भी आए तो बिना सूचना के कोई मिले ना, और कोई भी बाहरी व्यक्ति अगर गांव में आ रहा है तो उसकी तत्काल सूचना कंट्रोल रूम नंबर और एसडीएम या संबंधित अपने लेखपाल को दें, जिससे उनको इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन में रखा जाए। वो डायरेक्टली घर नहीं जाएंगे, पहले चेकिंग होगी, पहले यहाँ पे रखा जाएगा। उनकी व्यवस्था बहुत अच्छे से शेल्टर होम्स में और सब जगह की गई है। तो अपने परिवार को अगर आपको सेफ रखना है तो इसकी सूचना आप ज़रूर दें। आपके गांव में कोई भी व्यक्ति को अगर कुछ भी cold, cough, influenza like symptoms आते हैं या किसी को सांस लेने में कोई परेशानी होती है, इस टाइप की कोई परेशानी है, तो उसकी तत्काल सूचना कंट्रोल रूम नंबर में या फिर हमारे एमओआईसी को या नियर के पीएचसी या सीएचसी केंद्र पर ज़रूर उपलब्ध करवाएं। ये राज्य सरकार या भारत और भारत सरकार द्वारा मास्क को अनिवार्य किया गया है। आपसे विनती है कि आप मास्क पहन के रखें और बाहर निकलें तो मास्क ज़रूर पहनें, अन्यथा इसमें कठोर कार्रवाई की जाएगी। और अगर आपके पास मास्क नहीं है तो कम से कम गमछा, रुमाल या दुपट्टे का इस्तेमाल करें। और बाहर भी जब भी किसी ऐसे इमरजेंसी कार्य से जाएं तो अपनी सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन रखें, एक दूसरे से दूर से बात करें, किसी से पास खड़े होकर बात ना करें। यही एक चीज़ें हैं, यही कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम लोग इस चीज़ से लड़ाई लड़ सकते हैं और कम से कम लोगों को या नुकसान हो ये चीज़ सुनिश्चित कर सकते हैं। खाना, राशन या भोजन सामग्री, इन सब की व्यवस्थाएं गांव में आ, मतलब तहसील और ब्लॉक स्तर पे की गई हैं। कोई भी व्यक्ति आपके संज्ञान में आता है कि जिसको राहत सामग्री या भोजन की ज़रूरत है, कंट्रोल रूम पे तत्काल अवगत करवाएं। अभी ई पास की व्यवस्था ज़िले में कर दी गई है, तो किसी भी व्यक्ति को कोई इमरजेंसी या कहीं जाने के लिए ज़रूरत है तो अपने ई पास की जो साइट है उस पर जाके अप्लाई करें और उसकी जांच होकर उसको उसी के अनुसार।